नमस्कार, News 24 देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं रश्मि। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे एक अच्छी खबर से। तो आज अमरनाथ यात्रा की शुरुआत हो रही है। आज से शुरू हुई अमरनाथ यात्रा, बड़ी और अहम खबर खासतौर पर भोले के भक्त के लिए। तो फिर आप बता दें आपको कि पहलगांव से पहला जत्था निकल चुका है श्रद्धालुओं का। कड़ी सुरक्षा के बीच ये जत्था रवाना हो चुका है। आपको बता दें कि करीब 2000 यात्री पैदल निकले हैं और ये श्रद्धालु 46 किलोमीटर का सफर तय करेंगे। आसिफ इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। आ, आसिफ, कहां पर मौजूद हैं आप? जरा तस्वीरें भी दिखाइए और बताइए कि भक्तों में किस तरह से उत्साह है, क्योंकि भोले के काफी करीब पहुंच चुके हैं, भोले के दर्शन के काफी करीब पहुंच चुके हैं।
जी बिल्कुल, बर, बाबा बर्फानी के कपाट खुल चुके हैं और बाबा बर्फानी आज अपने भक्तों को दर्शन देंगे। मैं इस समय मौजूद हूं दक्षिणी कश्मीर के पहलगाम नूनवन बेस कैंप में। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा कैंप की तस्वीरें दिखाऊंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था काफ़ी कड़ी रखी गई है। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों की तैनाती है। जो नूनवन बेस कैंप पहलगाम का है, यहाँ जो यात्री कल जम्मू से पहुंचे थे उन्हें इस कैंप में ठहराया गया। इस कैंप के अंदर जो व्यवस्था है वो काफ़ी अच्छी रखी गई थी। यात्रियों के रुकने के लिए टेंट्स बनाए गए थे। लंगरों में स्वस्थ खाना यात्रियों को मिला और यात्री सुबह पाँच बजे से इस नूनवन बेस कैंप से चलना शुरू हो गए और पवित्र गुफा के तरफ उनका सफर शुरू हो गया। सबसे पहले हमारे साथ यहाँ पर कुछ श्रद्धालु मौजूद है, इनसे बात करते हैं। आप बताइए, क्या नाम है आपका, कहाँ से आप?
आयुषी अग्रवाल, मैं हाथरस यूपी से हूँ।
तो कैसा उत्साह है? हमने देखा कि पूरा रात भर वहां पर जयकारे लग रहे थे। क्या सब चल रहा था मन में और क्या सोच के जा रहे हैं?
सब लोग बहुत एक्साइटेड है, अमरनाथ की यात्रा पे आए हैं। अमरनाथ की यात्रा एक महम अहम यात्राओं में से है, तो हमने भी नहीं सोचा था हम इस साल यात्रा पर आएंगे, पर आकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। काफ़ी सारी मेंटेनेंस, सिक्योरिटी व्यवस्था की गई है और बाकी आप इनसे पूछिए।
आप बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम तनीषा अग्रवाल है।
तो कैसा लग रहा है, क्या सोच के जा रहे हैं, क्या मनोकामना है?
मनोकामना यही है कि बाबा हम सबकी रक्षा करे, हम सबको खुश रखे, अपनी फैमिली की हेल्थ की वो ही मांगेंगे मनोकामना।
तो आप बताइए, आपने टोपी वोपी पहन ली है, गर्म कपड़े पहन लिए हैं, कैसा लग रहा है आपको कश्मीर में यहाँ पर यात्रा के लिए आज जा रहे हैं?
हाँ, हमें बहुत अच्छा लगा है। बाबा ने हमको बुलाया है यहाँ। हमने सोचा भी नहीं था कि कभी हम यहाँ आएंगे। हम बहुत एक्साइटेड हैं। बस हमारी ये इच्छा है बाबा हमारी मतलब ऊपर जाने के लिए सकुशल हमें पहुँचा, हमारे परिवार की रक्षा करें।
आप आप बताइए, क्या आप लोग तैयार है? चढ़ाई यहाँ से चढ़नी है, 40 किलोमीटर से ज्यादा पहाड़ी रास्ता चलना है, तैयार है आप लोग?
हाँ तैयार हैं और एक्साइटेड भी अच्छा लग रहा है बाबा के दर्शन।
बिल्कुल, ये आप देख सकते हैं जो यात्री है वो काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। काफी सारे लोग जो है दौड़ते हुए जा रहे हैं पवित्र गुफा की तरफ और ये जो माहौल है सुबह से ही देखने को मिल रहा है। बाबा भोले के जयकारों के साथ जो है यात्री निकल रहे हैं और सुबह से ही इस तरह की तस्वीरें यहाँ पहलगाम दक्षिणी कश्मीर में देखने को मिल रही है। और ये जो अब रास्ता है, हालांकि कठिन रास्ता है, 40 किलोमीटर से ज्यादा पहाड़ी का दुर्गम रास्ता भक्तों को तय करना है। उसके बाद जो श्रद्धालु है वो पवित्र गुफा पर पहुंचेंगे, जो नुनवन बेस कैंप पहलगाम के रास्ते से जा रहे हैं। हालांकि पहलगाम का रास्ता ही पारंपरिक है, लेकिन जो कई सारे लोग हैं, कई सारे श्रद्धालु हैं, वो बालतल के रास्ते से भी पवित्र गुफा की तरफ आज रवाना हो गए हैं। और जो लोग बालतल के रास्ते से पवित्र गुफा की तरफ जा रहे हैं वो करीब करीब 14 किलोमीटर की दुर्गम पहाड़ी रास्ती रास्ता पार करने के बाद पवित्र गुफा पर पहुंचेंगे। और आज क्योंकि यात्रा का पहला दिन है, आज पवित्र गुफा के कपाट खोल दिए गए हैं बाबा बर्फानी के जो श्रद्धालु हैं उनके लिए, ताकि वो दर्शन आज से शुरू करें। और आज से जो ये यात्रा है करीब बासठ दिनों तक ये यात्रा जारी रहेगी और बासठ दिनों तक जारी रहने वाली इस यात्रा के लिए तैयारियां भी काफी ज्यादा की गई है। पहले से ही भव्य तैयारियां पूरे जम्मू कश्मीर में की गई है। एक तरफ सुरक्षा व्यवस्था कड़ी है, सुरक्षा व्यवस्था जो लखनपुर से लेकर पवित्र गुफा तक करीब एक लाख जो पैरामिलिट्री फोर्सेस है, जो पुलिस है, सुरक्षा बल है, सेना है, वो तैनात रहेंगे। ये एक और यात्री यहाँ पर है, आप बताइए क्या नाम है, कहाँ से आप?
अ, मेरा नाम सुमित है और मैं हिसार हरियाणा से हूँ और यात्रा तीसरी बार कर रहा हूँ। भोलेनाथ की कृपा है। जय भोलेनाथ।
तो तीसरी बार आ रहे हैं, क्या कुछ अंतर लग रहा है, क्या कैसा महसूस हो रहा है?
सुरक्षा व्यवस्था और ज़्यादा कड़ी की गई है और व्यवस्थाएं यहाँ पर बेस कैंप में और ज़्यादा अच्छी हैं। मौसम बहुत खुला हुआ है तो अब की यात्रा अभी की बार तो और भी ज़्यादा बर्फ़ है तो इसका आए इसका आनंद उठाए और भोले बाबा के दर्शन कीजिए। मैं तो ये बोल रहा हूँ सबसे कि अभी भी आ जाइए आप और भोले बाबा के दर्शन कीजिए।
बिल्कुल, जो पाँच बजे से नूनवन बेस कैंप से यात्री निकलना शुरू हो गए और अभी भी लगातार ढाई घंटे के बाद भी श्रद्धालु लगातार नूनवन बेस कैंप से निकल रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.